दोस्तों भारत में चाय हर घर में बड़े शौक से पी जाती है चाय को मनाने के अलग-अलग तरीके होते हैं और सभी तरीकों को भारती रसोई में आराम से इस्तिमाल किया जाता है पर जब हम बात करते हैं एक किड्नी के पेशन्ट की तो नहीं ये ध्यान रखना होता है कि वो किस टाइप के ड्रेंक अपनी किड्नी की डाइट में इंक्लूट कर रहे हैं क्योंकि एक किड्नी पेशन्ट की डाइट काफी स्ट्रिक होती है और से पूरे तरगे से ध्यान रखना पड़ता है कि इसके शरीर में ड्रिंक द्वारा कौन-कौन से निउट्रिंस, कौन-कौन से विटामिंस और कितना liquid जा रहा है खुशिक किटनी की बिमारी के दारण शरीर में इन सब भी चीजों पर रोक थाम रहती है अगर आपके शरीर में किसी भी liquid से जाधा पानी चला गया या फिर किसी liquid से अलग अलग तरह के बेकार nutrients चले गए तो यह आपकी किन्नी पर extra दबाव डालते जाएंगे यानि कि कोई भी एरागरा liquid पीना आपके लिए काफी जहरिला साबित हो सकता है कोई भी ऐसा liquid जो आपकी किन्नी की diet का हिस्सा नहीं है वो आपकी किन्निया और तीली से खराब करता जाएगा पर घबराई नहीं चले आज जानते हैं चाय के एक ऐसे टाइप के बारे में जो आपकी किन्नी की बिमारियों में आपके लिए बिल्कुल अम्रिस साबित हो सकता है जो सो वैसे आम तोर पर इंडियन घरों में चाय बनाई जाती है चाय की पत्ती के साथ और उसमें मिलाए जाता है बहुत सारा दूद, साथ में शकर, अद्रक और तरह तरह के मसाले भी कवेकार डाले जाते हैं इस तरह की चाय आपके लिए किड्नी के बिमारी के दौरान काफी खतरनाक हो सकती है क्योंकि ऐसी चाय में मौझूद दूद आपके शरी का फॉस्फोरस बढ़ा सकता है साथी साथ ऐसी चाई में मौजूद शुगर, किड्नी के बिमारी के दौरान आपके डायबटीस पर भी असर कर सकता है जिससे आपको डायबटीस आउट आफ कॉंट्रोल चला जाएगा इसलिए पहली बात तो ये कि आपको इंडियन घर में बन रही चाई नॉर्मल तरीके से बिलकूर नहीं पीनी है आप इस चाई की जगे पी सकते हैं सैफ्रोन वली चाई, सैफ्रोन यानि केसर कश्मीर में पाये जाता है और एक बहुती महंगा मसाला है कई जगे तो सैफ्रोन सोने से भी ज़्यादा महंगा पाये जाता है सैफ्रोन की कुछ कलियां खाने में रंगत और खुश्बू के साथ साथ एक अलग साथ ला देती हैं इसी सैफ्रोन से बनाई जाती है एक अलग तरीके की चाई इसमें सैफरोन की कल्यों के साथ साथ सैफरोन फूल की पत्तियां और चाय का कुछ अलग ही मसाला रहता है जले जानते हैं कि सैफरोन चाय पीने से आपके किड्नी की बिमारियों में आपके शरीर में क्या-क्या फायदे हो सकते हैं केसर का सबसे अच्छा फाइदा ये होता है कि आपका खून साफ कर देता है। अगर आपको किड्नी की मिमारिया हो रखी हैं तो आपके शेरी में और आपके खून में तरह तरह के टॉक्सिंस एकठा होते जाते हैं। आपके किड्निया इन टॉक्सिंस को छान नहीं पाती हैं और इसी वज़े से आपके शरी में तरह तरह की कॉंप्लिकेशन होती जाती हैं तो सैफ्रों खाने से आपको यही खून आराम से फिल्टर होता जाएगा आपके खून में मौझूद तरह तरह के टॉक्सिंस आपके शरी से बाहर जाते जाएंगे और इसी वज़े से आपका immune system भी strong होता जाएगा आपका blood circulation काफी अच्छा होता जाएगा और आपके खून में oxygen की मातरा बढ़ती जाएगी आपके खून में oxygen की मातरा बढ़ने से आप daily energetic महसूस करेंगे किड्नी की बिमारी के दौरान इंसान के शरी में बहुत जादा कमज़री हो जाती है ऐसे में सैफ्रोन आपके शरी के लिए काफी ताकत भरा हो सकता है और सैफ्रोन में मौझूद antibiotic properties आपको तरह तरह के bacteria और infection से भी बचाएगी सैफ्रोन वाली चाय का एक और बहुत बड़ा फायदा ये होता है कि ये आपके किड्नी सिस्टम और digestive system दोनों को ही अंदर से साफ कर देता है ये दोनों ही सिस्टम से excess waste निकाल बाहर कर देता है जिससे आपकी किड्नी पर पढ़ रहा extra burden बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है आपकी body को काफी हलका मैसूस होने लगता है और आपके शरीर पर extra दवाव नहीं पड़ता high blood pressure भी किड्नी के patientों में होने वाली एक भाग बड़ी बिमारी होती है high blood pressure को hypertension भी कहा जाता है और ये kidney failure का दूसरा सबसे बड़ा कारण है अगर आपको किड्नी के बिमारी के दौरान high blood pressure की बिमारी है तो आपको इसे control करना ज़रूरी है यहीं आपके काम आ सकती है सैफ्रोन वाली चाय जो आपके नसों को खोल देती है और आपके खोन का blood flow normal होने लगता है आपका blood pressure दीरे दीरे कम होता जाएगा और आपके heart और kidney दौनों ही अच्छे से function करती जाएंगी सैफ्रोन में मौझूद anti pain properties किड्नी की बिमारी के दौरान होने वाले दर्द से भी आपकी मदद कर सकती है किड्नी की बिमारी के दौरान एक इंसान के पीठ में एक इंसान के शरीर में बहारी मातरा में दर्द होता रहता है अगर ऐसे पेशेंट सेफरोंटी का इस्तमाल करेंगे तो उनके शरी में होने वाले दर्द में काफी हद तक कम ही आ जाएगी किड्नी के बिमारी के दोरान कोई भी चीज पीने से पहले आपने डायटीशन से जरूर कंसल्ट कर लें अगर आप किसी अच्छी डायटीशन को नहीं जानते तो तुरंत ही नीचे स्क्रॉल हो रहे नमरों पर करमा अरवेदा के एक्सपर डायटीशन और एक्सपर डॉक्टर से फ्री कंसल्टेशन लेने यहां डॉक्टर पुनी धवन और उनकी टीम आरवेदिक इलावज दौरा किड़नी के 35,000 से जादा प्रेशन्टों को ठीक कर चुके हैं चले मिलते हैं एक ऐसे ही प्रेशन्ट से अगरे मिलते हैं तो अभी दिखाया आपने यह रेपोर्ट जिनाएं रोक्तर सको नहीं दिखाया तो बहुत अच्छा रिजेट आया पहले कभी पहले तुझी इंक्रीज कर गा था आपकर रेट में ने कहां से टेस्ट करा हैं आपने यह अच्छा तो यह इनकी रिपोर्ट है सेवन क्रेट में पहुंच जाए था इनका डालेसिस वालेज शिदी आ गए थी और आज की रेट मेंट का ग्रेट में दो हो चुका है सेवन से घटके हुआ यह क्रेट में 29 माई 2019 में 5.30 5.30 यह लाब हमने बहुत है कराने के लिए अपने अनुसार आपने कराई है यह अपने कुद कराई है जाए फाइट करेट में घटके 5.3 हुआ और फिर यह वा 2.47 शार ताइस साथ बोर जार उननिस यानि कि यह रिसेंट रिपोर्ट है बिलकुल और 2.4 हो चुका है और यह बहुत वेलिए ने तू नॉमन हो चुका है दो की रिंज में क्रेट में आ चुका है और यह बहुत ब पर भी चेंजर नजना आए आपको कैसा आभी सार्जें लगा कि कुछ चेंज आए ठीक है पहले से बताए ना खुल के बताएं ताकि सब सुनताएं आपकी आवाज आपकी पात और जो फाइदा हुआ है पहले जो इस्तिती थी ना उससे बहुत अच्छी स्तिती यह मैं क्या स और अगर फ्रक खाने जाए अगर इसको और हो दिए जाए बहुत एक ऐसी गंभी समस्या और गंभी बीमारी और गंभी स्टेज पर विशन आयते हैं कि सेवन के आसपास पर और डालेशिज और ट्रांस्प्रेंट एडवाइज था और आज की रिट में का आच्छे से इनों कैसे कर्म अरविदय का अरविदय ज्यान इस इंसान के लिए एक वर्दान साबित हुआ आचा है इस वीडियो आपको जरू अच्छा लगा होगा इस वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें मिलते हैं अंगले वीडियो में हल्दी रहे खुश रहें 001-4264-4274 हमारी इमेल आइडी है doctor at karmaayurveda.com अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग उन भी कर सकते हैं